Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो देखिए हम लोग क्लास सेवन्थ को कर रहे हैं, जिसमें हम पहुंच गए हैं चैप्टर नाइन पर। तो हमने इसका फर्स्ट पार्ट कर लिया था, जिसे जिसमें हमने सोलह क्वेश्चन जो हैं वो डिस्कस किए थे। तो आप लोगों ने बहुत अच्छे से उनको देखा होगा, वीडियो बार-बार देखना है जिससे आपको चीजें सभी याद हो जाएं, ठीक है। क्वेश्चन सेवनटीन देखते हैं, मुकुट बिहारी लाल भार्गव का जन्म कहाँ हुआ? तो संविधान सभा में जो सदस्य शामिल हुए थे, जो कि राजस्थान के मूल निवासी थे, उनमें से थे एक मुकुट बिहारी लाल भार्गव। तो इनका जन्म हुआ था तीस जनवरी उन्नीस सौ तीन को उदयपुर रियासत में। और ये क्या थे? एक वकील थे। मुकुट बिहारी लाल कितनी बार लोकसभा के सदस्य रहे? तो ये स्वतंत्रता के बाद ही तीन बार अजमेर निर्वाचन क्षेत्र से लोकसभा के सदस्य रहे थे। माणिक्यलाल वर्मा का जन्म कहाँ और कब हुआ? तो बहुत ही महान हस्ती हैं माणिक्यलाल वर्मा, ठीक है। राजस्थान के प्रधानमंत्री भी रहे हैं। जब बृहत राजस्थान का निर्माण हुआ था तो उस समय राजस्थान के प्रधानमंत्री रहे थे माणिक्यलाल वर्मा। इनका जन्म हुआ चार दिसंबर अठारह सौ सत्तानवे को बिजोलिया भीलवाड़ा में, ठीक है। तो याद रखेंगे कि माणिक्यलाल वर्मा का जन्म जो है होता है बिजोलिया भीलवाड़ा में। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन ट्वेंटी, मेवाड़ प्रजामंडल का प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता माणिक्यलाल वर्मा ने कब की थी? मेवाड़ प्रजामंडल के प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की? माणिक्यलाल वर्मा ने। कब की थी? तो यह उन्नीस सौ इकतालीस ईस्वी में की थी, ध्यान रखेंगे। पंछीड़ा गीत किसके द्वारा लिखा गया था? तो पंछीड़ा गीत जो कि बहुत लोकप्रिय हुआ था, माणिक्यलाल वर्मा के द्वारा ये लिखा गया था। उन्नीस सौ अड़तालीस में बृहत राजस्थान के प्रधानमंत्री कौन थे? उन्नीस सौ अड़तालीस में बृहत राजस्थान के प्रधानमंत्री कौन थे? तो ये थे माणिक्यलाल वर्मा, ठीक है। बृहत राजस्थान के प्रधानमंत्री उन्नीस सौ अड़तालीस में कौन बने थे? माणिक्यलाल वर्मा, जब राजस्थान का एकीकरण हुआ था। जय नारायण व्यास का जन्म कब हुआ? जय नारायण व्यास का जन्म कब हुआ था? तो इनका जन्म जोधपुर में हुआ था। जय नारायण व्यास जो हैं मारवाड़ के थे। जोधपुर में इनका जन्म अठारह फरवरी अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी में हुआ था। तरुण राजस्थान और अखंड भारत के प्रकाशक कौन थे? तो जय नारायण व्यास ही थे। तरुण राजस्थान और अखंड भारत के संपादक रहे हैं, प्रकाशक रहे हैं जय नारायण व्यास।
जय नारायण व्यास राजस्थान के मुख्यमंत्री कब तक रहे थे? तो ये राजस्थान के मुख्यमंत्री रहे थे जय नारायण व्यास उन्नीस सौ इक्यावन से 1956 की अवधि तक। वहीं हमने 1948 में देखा था कि वृहत राजस्थान के प्रधानमंत्री थे माणिक्यलाल वर्मा, ठीक है, और उसके बाद जय नारायण व्यास जो है राजस्थान के मुख्यमंत्री रहे। बलवंत सिंह मेहता का जन्म कब हुआ? बलवंत सिंह मेहता का जन्म कब हुआ? तो इनका जन्म 8 फरवरी 1900 में उदयपुर में हुआ था, ठीक है, और 1938 में ये प्रजामंडल के पहले अध्यक्ष भी बने थे। संविधान सभा के सदस्य के रूप में मूल संविधान पर हस्ताक्षर करने वाले पहले राजस्थानी कौन थे? इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सेवंथ क्लास चल रही है, नाइन्थ चैप्टर में ही देखिए इतना अच्छा क्वेश्चन है जो कि आपको बड़ी-बड़ी क्लासेस में भी नहीं मिलेगा। तो सोचिए इन बुक्स को पढ़ना बहुत जरूरी है। सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक की बुक जो है 2nd grade के बच्चे को याद होनी चाहिए और जो REET के बच्चे हैं उनको सिक्स से टेंथ तक की सभी बुक्स जो है वो याद होनी चाहिए। तो यहाँ सबसे पहले जो है बलवंत सिंह मेहता रहे थे संविधान पर हस्ताक्षर करने वाले, सबसे पहले राजस्थानी रहे थे बलवंत सिंह मेहता। दलेल सिंह का जन्म कब हुआ था? तो ये जो भी हम नाम पढ़ रहे हैं ये वही व्यक्ति हैं जिन्होंने संविधान सभा के सदस्य जो हैं रहे हैं और ये राजस्थान के मूल निवासी रहे थे। तो दलेल सिंह जो कि इन कहाँ के थे? कोटा के, ठीक है, और इनका जन्म 18 मार्च 1909 ईस्वी को हुआ था। जसवंत सिंह किस रियासत के महाराजा के प्रधानमंत्री रहे? जसवंत सिंह किस रियासत के महाराजा के प्रधानमंत्री रहे थे? तो महाराजा शार्दुल सिंह, महाराजा शार्दुल सिंह के प्रधानमंत्री रहे थे जसवंत सिंह। तो ये वो जसवंत सिंह नहीं है जो कि महाराजा थे। यहाँ पर हम बात कर रहे हैं जो संविधान सभा के सदस्य रहे हैं जसवंत सिंह, तो वह महाराजा शार्दुल सिंह के प्रधानमंत्री रहे थे। हीरालाल शास्त्री का जन्म कब हुआ? हीरालाल शास्त्री का जन्म कब हुआ था? तो इनका जन्म जयपुर के जोबनेर में 24 नवंबर 1899 को हुआ था। हीरालाल शास्त्री के बारे में तो बहुत बार हम लोग पढ़ भी चुके हैं। नेक्स्ट देखिए, हीरालाल शास्त्री ने टोंक जिले की निवाई तहसील के वनस्थली ग्राम में किस संस्था की स्थापना की थी? तो जो शास्त्री जी थे इन्होंने जीवन कुटीर नामक संस्था की स्थापना की थी टोंक जिले के निवाई तहसील के वनस्थली गांव में, और जिसके माध्यम से ही ये समाज सेवा की दिशा में बहुत सारे कार्य करते हैं। बाद में जाके ये जयपुर प्रजामंडल जो है उससे भी जुड़ते हैं।
राजस्थान के प्रथम मुख्यमंत्री कौन बने? राजस्थान के प्रथम मुख्यमंत्री कौन बने? तो हीरालाल शास्त्री राजस्थान के प्रथम मुख्यमंत्री बने थे। ध्यान दें, राजस्थान के प्रथम मुख्यमंत्री हीरालाल शास्त्री बने। सर वी टी कृष्णमाचारी कहाँ के रहने वाले थे? सर वी टी कृष्णमाचारी तो ये रहने वाले थे तमिलनाडु के, ठीक है। और संविधान सभा के सदस्य रहे ये, जो कि राजस्थान की रियासतों में प्रशासनिक अधिकारी के तौर पर रहे थे। सी एस वेंकटाचारी कहाँ के मूल निवासी थे? तो ये भी वी टी कृष्णमाचारी की तरह ही वेंकटाचारी भी एक प्रशासनिक अधिकारी थे, जो कि राजस्थान की रियासतों में जाकर वहां पर कार्य करते हैं। तो ये कर्नाटक के मूल निवासी थे। जोधपुर के महाराजा उम्मेद सिंह ने सी एस वेंकटाचारी को कब अपना प्रशासनिक अधिकारी बनाया था? तो इन्होंने उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में अपना प्रशासनिक अधिकारी बनाया था। उसके बाद में जो जयपुर के राज प्रमुख थे राजा मान सिंह, तो उनके समय में प्रशासनिक अधिकारी भी ये बने थे। कौन? सी एस वेंकटाचारी, ठीक है। बिजोलिया किसान आंदोलन के दौरान सी टी विजया राघवाचार्य किस राजस्व मंत्री को बिजोलिया भेजते हैं? तो बिजोलिया किसान आंदोलन में हमने पढ़ा था कि ये डॉक्टर मोहन सिंह मेहता को भेजते हैं बिजोलिया किसान आंदोलन के दौरान। तो ये वही थे जिन्होंने बिजोलिया किसान आंदोलन के समय में उनसे क्या किया था? समझौता किया था। लगान की दरें जो है वो कम की थी, जो भी लाग वाग लगाए गए थे वो हटाए गए थे, उनको समाप्त कर दिया गया था। तो यहाँ आपका नाइन्थ क्लास का चैप्टर जो है वह है complete होता है। बहुत अच्छे से इनको ध्यान रखिएगा। सब, सबसे ज्यादा जो है इस चैप्टर में से क्या पूछा जाएगा, यही पूछा जाएगा कि संविधान के निर्माण में राजस्थान के कौन-कौन से व्यक्तियों ने यहाँ पर अपना योगदान दिया था, उनका नाम पूछा जाएगा, किस रियासत से वो खड़े हुए थे, ये भी आपके ध्यान में रखना है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट जो चैप्टर रहेगा जो कि महात्मा गांधी का है, तो उसमें से क्वेश्चन जो है वो आज तक भी एग्जाम में नहीं पूछा गया है। चैप्टर मैंने फिर भी आप लोगों को पढ़ा दिया था महात्मा गांधी, तो वहां पर केवल महात्मा गांधी की जो आत्मकथा है सत्य के प्रयोग, तो केवल उसी के बारे में एक स्टोरी है जिसमें से क्वेश्चन जो है वो नहीं आता है। तो हम लोग नेक्स्ट जो है वो एट्थ क्लास को स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले हम उनके चैप्टर पढ़ेंगे, जैसे ही चैप्टर complete हो जाएंगे उसके बाद हम करेंगे जैसे हम करते आए हैं इनके क्वेश्चन आंसर, ठीक है। तो देखिए सिक्स क्लास हमने पढ़ी, सेवन्थ हमने पढ़ ली, उनके क्वेश्चन आंसर भी हमने अच्छे तरीके से कर लिए। अब आपका काम है कि इनको नोट कर रहे हैं तो नोट करिए, जैसे भी कर रहे हैं आप लोग इनको याद रखिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.